नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel agri effect में। आज हम बात करेंगे syngenta के चेस के बारे में कि चेस में कौन से टेक्निकल हैं और किस तरीके से ये काम करता है। तो किसान भाइयों, जो किसान भाई हमारी वीडियो बनाए आए हों वो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जो कि कोई भी खेती संबंधित जानकारी उन्हें हमारे द्वारा प्राप्त हो सके। किसान भाइयों, चेस एक सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड प्रोडक्ट है जिसके अंदर पाइमेट्रोजिन 50 परसेंट है। किसान भाइयों, ये वो दवा है जो पौधे में डालने के बाद पौधे में पूरी तरीके से जहर पैदा कर देती है, यानी सिस्टमिक तरीके से जहर पैदा हो जाता है, जिससे क्या नाम आने वाला तेला नहीं आ पाता। जैसे कि आप किसान भाइयों इस प्लॉट में देख रहे हो, हम पहुँचे हैं, किस कदर बेइंतहा तेला है, मतलब इस कंडीशन पे है ये सेकंड स्टेज पर खेत आ चुका है और चार दिन बाद ये खेत को बचाना मुश्किल नहीं, नामुमकिन हो जाएगा, क्योंकि ये आधी जान अब तक पौधे की खींच चुका है। पत्ती इसकी नीचे से सारी पीली पड़ चुकी हैं। तो किसान भाइयों, आपको मैं बता दूँ कि चेस सिस्टमिक प्रोडक्ट है, इसे डालने के बाद ये पत्ती द्वारा पूरे पौधे को जहरीला कर देता है, जिससे क्या नाम लगभग पंद्रह से बीस दिन तक पौधे के अंदर जहर मौजूद रहता है और किसी प्रकार का हॉपर यानी कि तेला नहीं आ सकता। ये भुनके के लिए स्पेशली प्रोडक्ट है। किसान भाइयों, आपको एक बात और बताता चलूँ मैं, सबसे ज़रूरी बात यह है कि चेस की स्प्रे करने के बाद आप खेत के अंदर पहुँचेंगे तो आपको अगले दिन तेला चलता फिरता दिखाई देगा। होता क्या है, ये सिस्टेमिक है, एकदम तेले को नहीं मारता, ये आराम से पौधे में पहुँचता है और एक डेढ़ घंटे बाद जो आपका नुकसान उसके पंजों द्वारा और मुंह द्वारा रस चूसा जाता है उसे तुरंत रोक देता है। बस धीरे धीरे इससे तेला मरता है। तेला आराम से लगभग तीन चार दिन मरने में ले लेता है। ये उसके मुंह को बंद कर देता है जिससे खाना सके और उसके पैरों को भी लॉक कर देता है जिससे चल फिर ज़्यादा ना सके और अंडा देने की जगह भी बंद कर देता है। बहुत सी तेले के प्रोडक्ट हैं जो मार्केट से हम डालते हैं, उसे डालने के बाद तीसरे चौथे दिन तेला फिर से दिखाई देता है। होता क्या है कि तेला तो वो मार देता है, मगर तेला मरते मरते भी अंडे दे जाता है, जिससे उसकी अगली जनरेशन तुरंत हमारे प्लॉट यानी कि फसल में दिखाई देती है। इसलिए आप हमेशा अच्छा प्रोडक्ट ही चॉइस करें और जो तेले के कई प्रोडक्ट आ रहे हैं मार्केट में, अंध गंध को ना डालें। उससे क्या होता है, खेत में एकदम गर्मी फैल जाती है, जिसमें दाना कुछ काला भी ज़्यादा होता है और फड़िया भी ज़्यादा हो जाता है, पैदावार में हमारी गिरावट हो जाती है। यानी कि मान लो जैसे तीस क्विंटल एकड़ के या पैंतीस क्विंटल कटने वाले हैं तो चार से पाँच क्विंटल का आपको लॉस हो जाएगा। इसलिए किसान भाइयों, आप इसे डालें, ये 120 ग्राम एकड़ का डलेगा और इस को लगभग पौने दो सौ से लेकर 200 लीटर पानी के साथ डालना है। होता क्या है, हमारा धान का पौधा काफ़ी भारी हो जाता है, जिसमें नीचे पानी नहीं जा पाता। सौ डेढ़ सौ लीटर डालने पर वो ऊपर ही गर्मी के कारण सूख जाता है, नीचे नहीं पहुंच पाता, जिससे तेला अच्छे से कंट्रोल नहीं हो पाता। तेले की दवाई में हमेशा याद रखें, आप जब भी पानी डालें तो अधिक से अधिक पानी डालें, जिससे तेला पूरी तरीके से कंट्रोल हो जाए। किसान भाइयों, इसका खर्चा लगभग चेस का आपको पड़ेगा 700 से 800 रुपये एकड़। और किसान भाइयों, कोई भी कमेंट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। नमस्कार।